सत्संग के तेईसवें भाग को प्रारंभ करते हैं। पूज्य स्वामी रामसुखदास जी कहते हैं, कामना का जन्म खुद से होता है, वह कामना मन में आती है। मनोगतान कहा है गीता में। कामना मन का धर्म नहीं है, काम स्वयं में रहता है, वही मन बुद्धि इंद्रियों में आता है। जब तक बोध नहीं होगा तब तक दर्द भी होगा, दुख भी होगा, परंतु बोध होने पर दर्द का ज्ञान तो होगा पर दुख नहीं होगा। दूसरे के दुख से दुखी होना ज्ञानी के लक्षणों में नहीं है, अपितु भक्त के लक्षणों में है। मैत्रः करुणा एव च। मनुष्य शरीर को दुर्लभ बताने का तात्पर्य यह नहीं है कि इसे अपना मानो, अपितु इसमें है कि इससे लाभ उठा लो। शरीर मेरा है तो सेवा करने के लिए मेरा है, लेने के लिए मेरा नहीं है। लेने से ऋण चढ़ेगा, ऋणी आदमी की मुक्ति नहीं होती। आप क्षेत्र नहीं हो, अपितु क्षेत्र को जानने वाले क्षेत्रज्ञ हो। संपूर्ण ब्रह्मांड इदम के अंतर्गत है और उसे जानने वाला क्षेत्रज्ञ है। जानने वाला व्यापक होता है। अहम भी इदमता के अंतर्गत है, अहम भी जानने में आता है, आपका स्वरूप नहीं है। अहम से संबंध विच्छेद होते ही तत्व ज्ञान हो जाता है। सीखी हुई बात से अनुभव नहीं होता। क्या ब्रह्म में अहम ब्रह्मास्मि है? मैं ब्रह्म हूं, यह उपासना है, पर इससे ब्रह्म की प्राप्ति हो जाएगी ऐसा मैं नहीं मानता। गीता को मैं अपार असीम अनंत मानता हूं। गीता पर मैं जो बोलता हूं वह अपनी बुद्धि का परिचय देता हूं। रामचरितमानस में आया है, सब जानत प्रभु प्रभुता सोई, तदपि कहें बिनु रहा न कोई। इसलिए मैं भी कह देता हूं, विहित में कमी होने से बाधा नहीं लगेगी, पर निषिद्ध कर्म जब तक होंगे तब तक साधन सिद्ध नहीं होगा, तत्व की प्राप्ति नहीं होगी। साधन और असाधन ये दोनों मनुष्य मात्र में हैं।
जब तक आप में असाधन है तब तक आप साधक कैसे हुए? साधक के द्वारा भूल से भी असाधन नहीं होता। साधन में संतोष करना परमात्मा की प्राप्ति में बहुत बड़ी बाधा है। भगवान जीव को दास नहीं बनाना चाहते, अपितु मित्र बनाना चाहते हैं, अपना पूजनीय बनाना चाहते हैं। भगवान बड़े से बड़े की भी आखिरी हद है और छोटे से छोटे की भी आखिरी हद है। पारमार्थिक सिद्धि लौकिक सिद्धि जैसी नहीं है, क्योंकि परमात्म तत्व ज्यों का त्यों मौजूद है, उसका निर्माण नहीं करना है, केवल उधर दृष्टि करनी है। इसमें कोई उद्योग या परिश्रम नहीं है। बल का प्रयोग निर्बल पर होता है, जबकि परमात्म तत्व सबसे प्रबल है। योग्यता से अयोग्य पर अधिकार होता है, जिसे प्राप्त करना है वह परमात्म तत्व एक क्षण भी अप्राप्त नहीं होता। लोकालोक पर्वत जितना दूर है, उतना ही शरीर आपसे दूर है। परमात्मा नजदीक से भी नजदीक है, शरीर नजदीक दिखाई देता है, परमात्मा दूर। यही तो अज्ञान है। संसार मात्र आपके किसी अंश में है, आपका स्वरूप सत्ता मात्र है। अन्य शरीरों में सत्ता नहीं जाती, यह आपकी मान्यता जाती है। माया के किसी अंश में सृष्टि है और वह माया परमात्मा के किसी अंश में है। शरीर मैं हूं, मेरा है, मेरे लिए है। यह जब तक रहेगा तब तक साधन शुरू नहीं होगा। यह नियम है कि एक भी विकार होगा तो सभी विकार आ जाएंगे, जाएंगे तो सभी विकार जाएंगे। जब तक देह का अभिमान रहता है तब तक आसुरी संपत्ति रहती है। अतः देहाभिमान को मिटाएं। देह के साथ संबंध अविवेक से है। देहाभिमान विवेक विरोधी संबंध है, जो वास्तव में गुणातीत होता है, वही गुणातीत होता है। आप शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि आदि के साथ न रहें, अपितु अकेले रहें। आपका स्वरूप सत्ता मात्र है, इसका अनुभव करें, सीखें नहीं। अनुभव करने से शरीर के मान अपमान, आदर निरादर आदि का आप पर असर नहीं पड़ेगा। अपने में चेतन अमल सहज सुख राशि, इसका भी आरोप मत करो। निषेध मुख से अनुभव करो कि शरीर मैं नहीं हूँ। स्वयं के द्वारा ही स्वयं का अनुभव होगा। अनुभव होने से शुभ कर्म में तो आसक्ति नहीं होगी और अशुभ कर्म होगा ही नहीं। न तो मान का असर होगा, न आदर का। अनुभव हुए बिना चैन नहीं पड़ना चाहिए। इसका तात्पर्य यह नहीं है कि अन्न जल छोड़ दो। इसका तात्पर्य बेचैन होने में है, लगन होने में है। खास बात लगन की है। लगन के बिना भूखे मर जाओ तो भी कुछ नहीं होगा। मिलने वाली वस्तु कामना न करने से भी मिलती है। ममता करने से वस्तु भी बंधती है। हम भी बंधते हैं। जो अवश्य छूटेगा उसे मन से छोड़ दें। वस्तु का संयोग होते ही वियोग शुरू हो जाता है। वस्तु को अपनी मानने से हम फंसते हैं, पर भगवान की मानने से नहीं फंसते। भगवान की मानने से वह वस्तु प्रसाद हो जाती है। यदि सब वस्तुओं को भगवान की मान लें तो पाप टिक नहीं सकता। वस्तु को भगवान की मानने से प्रसन्नता होगी, भगवान को याद रखने में सहायता मिलेगी। ऐसी कौन सी वस्तु है जो भगवान की नहीं है? सभी भगवान हैं, इसकी अपेक्षा सभी भगवान के हैं, यह मानना सुगम है। भगवत प्राप्ति के ऐसे अनेक मार्ग हैं जिनका अभी तक आविष्कार नहीं हुआ है। प्रत्येक भाई बहन के भीतर यह बात जंची हुई है कि जो होगा अभ्यास से होगा। अभ्यास से नई स्थिति बनती है, जबकि परमात्म तत्व स्थिति गति से रहित है। समाधि में भी कारण शरीर में स्थिति होती है, जिसमें समाधि और व्युत्थान ये दो अवस्थाएँ होती हैं। परमात्म तत्व में दो अवस्थाएँ नहीं होती। स्थूल शरीर से संबंध विच्छेद होने पर क्रिया और पदार्थ में आसक्ति नहीं रहती। सूक्ष्म शरीर से संबंध विच्छेद होने पर चिंतन तथा ध्यान में और कारण शरीर से संबंध विच्छेद होने पर स्थिरता तथा एकाग्रता में आसक्ति नहीं होती।
आप शरीर से अतीत हैं, शरीर प्रकृति का कार्य है। आप परमात्मा के अंश हैं। परमात्मा की शक्ति के साथ संबंध होने से साधन करण सापेक्ष होता है। भगवान को माने या न माने, उनकी कृपा सब पर समान है। उसमें भी न मानने वाले पर ज्यादा कृपा होती है, क्योंकि नहीं जाके हरि होए, जिसका प्रतिक्षण वियोग हो रहा है उसका त्याग कठिन नहीं है, अपितु उसका राग कठिन है। त्याग में परिश्रम नहीं है, अपितु संयोगजन्य सुख की लोलुपता ही हमें त्याग नहीं करने देती। अभ्यास से न राग मिटता है, न प्रेम होता है। अभ्यास केवल मनोनिग्रह के लिए है। जो आपको छोड़ता है उसे आप छोड़ दो तो निहाल हो जाओगे। त्याग के समान कोई सुगम साधन है ही नहीं। करण निरपेक्ष साधन की सिद्धि तत्काल हो जाती है, जबकि करण सापेक्ष साधन की सिद्धि समय पाकर होती है। शरीर मैं नहीं हूँ, इसके अनुभव में बाधा यह है कि आप इसे बुद्धि से पकड़ना चाहते हैं, बुद्धि से जोर लगाते हैं, बुद्धि से अनुभव करना चाहते हैं। स्वयं से होने वाले अनुभव का आदर करें। स्वीकृति अस्वीकृति स्वयं की होती है, स्वयं की स्वीकृति की विस्मृति नहीं होती। मैं हूँ, इसमें जो बात हूँ के साथ लग जाती है उसकी विस्मृति नहीं होती। जैसे मैं ब्राह्मण हूँ, मैं विवाहित हूँ इत्यादि। अपने विवेक का अनादर करने के समान कोई पाप नहीं है। जो अपने विवेक का आदर नहीं करता वह शास्त्र, गुरु, संत की वाणी का भी आदर नहीं कर सकता। शरीर जाने वाला है, इस विवेक का अनादर ही जन्म मरण देने वाला है। विवेक विरोधी संबंध का त्याग करें तो अभी मुक्ति है। विवेक का आदर अभी करें तो अभी मुक्ति हो जाएगी। अंतःकरण शुद्ध नहीं है, अच्छे महात्मा नहीं मिले, हमारे कर्म ऐसे नहीं हैं, भगवान ने कृपा नहीं की, ये सब तो बहानेबाजी है। खास बीमारी यह है कि हम तो संयोगजन्य सुख लेना चाहते हैं।
यदि आप अपने विवेक का आदर न करें तो वर्षों तक समाधि लगा लें, कल्याण नहीं होगा। मैं शरीर नहीं हूं, यह स्वीकृति है, अभ्यास नहीं। यह विवेक आप सभी को है, पर आप इसका आदर नहीं करते। मन, बुद्धि, इंद्रियाँ अहम भी करता नहीं है और स्वयं भी करता नहीं है, तो फिर करता है कौन? करता वह है जो भोक्ता बनता है। भोक्ता आप बनते हैं, पर प्रकृति में स्थित पुरुष ही भोक्ता बनता है, स्व में स्थित पुरुष नहीं। आपका स्वरूप सत्ता है। स्वरूप न तो करता है न भोक्ता। शरीरस्थोपि कौन्तेय न करोति न लिप्यते। आप भोग के ज्ञाता हो, ज्ञान स्वरूप हो, सत्ता में भोक्ता नहीं है। वह सत्ता सर्वत्र परिपूर्ण परमात्मा के साथ एक है। यदि आप अपने को शरीर में स्थित मानते हो तो आप ही कर्ता और भोक्ता हो, अन्यथा न नहीं करता है और न ही है करता है। अतः आप अपने को नहीं से भी हटा लो और है से भी हटा लो। न जड़ के साथ एकता रखो, न चेतन के साथ एकता रखो। यदि शून्यता दिखाई दे तो आप शून्यता के ज्ञाता हो। शून्यता ज्ञेय है। शून्यता को जानने वाला शून्य नहीं होता। आप शून्यता के साक्षी, प्रकाशक, आधार, अधिष्ठान हो। अपने को यह से भी हटा लो और है से भी हटा लो, फिर योग रहेगा, समता रहेगी। है में व्यक्तित्व नहीं है। अतः योगी ज्ञानी और प्रेमी नहीं रहेगा, अपितु केवल योग, ज्ञान और प्रेम रहेगा। अहम साथ में रहने से योगी, ज्ञानी और प्रेमी होता है। जब तक अहम है तब तक एक देशीय पना रहेगा। वास्तव में शरीर का कोई मालिक नहीं है। मुक्ति होने पर भी अपना एक मत रहता है, जिससे दार्शनिकों में परस्पर प्रेम नहीं होता। अतः अपने किसी मत का आग्रह न रहे, पर वह होगा वासुदेवः सर्वम होने पर।
गति स्वरूप की तरफ होती है और उसमें कर्तृत्व अभिमान नहीं होता। मत का आग्रह होने से वह गति रुक जाती है। मुसलमानों, ईसाइयों आदि पर हम विश्वास भले ही न करें, पर हमारे प्रेम में कोई फर्क नहीं है। किसी भी साधन का अभिमान हो, वह खटकता है, उसमें टक्कर लगती है, पर प्रेम में कोई टक्कर नहीं लगती। कर्मयोग की खास बात है अपने अधिकार का त्याग तथा दूसरे के अधिकार की रक्षा, अपने कर्तव्य का पालन तथा फल की इच्छा का त्याग। इससे तत्वज्ञान, मोक्ष इत्यादि जो भी चाहो सो हो जाएगा। नफा वस्तु में नहीं, भाव में है। अतः अपने भाव को नीचे नहीं गिरने देना चाहिए। सब वस्तुएं सब जगह हैं, केवल भाव की कमी है। भाव से ही वस्तु बनी है, संसार बना है। भाव के कारण ही प्रहलाद जी को अग्नि जला नहीं सकी। सृष्टि भाव से ही पैदा होती है। भगवान किसी भी रूप में आए, उनको पहचान लो तो फिर वे प्रकट हो जाएंगे। 24 घंटों में एक मिनट भी असाधन नहीं होना चाहिए, तभी हम साधक कहलाने योग्य हैं। ऐसा तभी संभव है जब अपनी सत्ता के साथ साधन होगा। अपनी सत्ता का अनुभव निरंतर होता है। मैं हूं, इसमें कभी व्यवधान पड़ता है क्या? विवाहित स्त्री भले ही खराब आचरण वाली हो, पर मैं विवाहित हूं, इसे वह कभी भूलती नहीं। ऐसे ही स्वीकार कर लें कि मैं लोभी, क्रोधी, कामी, संसारी इत्यादि नहीं हूं, अपितु मैं भगवान का हूं। भगवान साधक की बहुत रक्षा करते हैं, पर अपने को छिपा कर रखते हैं। यह भगवान के देने की रीति है। क्रोध का स्वभाव अहित करने का होता है। सामान्य व्यक्तियों में क्रोध आता है बुरा करने के लिए। बुरा किए बिना उन्हें संतोष नहीं होता, परंतु संतों में क्रोध आता है भला करने के लिए। संसार रूप से भगवान का सबसे पहला अवतार हुआ। हम सोचते हैं कि भगवान राम के अवतार समय हम भी होते और उनको देखते, परंतु संसार रूप से भगवान का अवतार हमारे सामने है, उसके दर्शन करो।
उसे नमस्कार करो। मूर्ति पूजा से भगवान कई भक्तों के सामने प्रकट हो गए। यह संसार भी भगवान की मूर्ति है। यह सब भगवान का विराट रूप है, स्वयंभू विग्रह है। अब इससे सुगम और क्या परमात्मा प्राप्ति होगी? जो कुछ कर्म करो सब भगवान का पूजन मानकर करो। यह निरंतर साधन है। आंखों से महात्मा नहीं दिखाई देता, अपितु मनुष्य दिखाई देता है। राग द्वेष मिटाओगे तो देरी लगेगी। अतः राग आए तो परमात्मा को देखो, द्वेष आए तो परमात्मा को देखो, फिर राग द्वेष रहेंगे ही नहीं। परमात्मा के सिवाय दूसरी सत्ता मानते हैं तभी तो राग द्वेष होते हैं। संसार का वियोग नित्य है और संयोग अनित्य है। यदि सुख शांति चाहते हो तो नित्य को पकड़ो। जो संयोग काल में ही वियोग का अनुभव कर लेता है वह दुखी नहीं होता। अनित्य की इच्छा करके व्यर्थ में ही दुख पा रहे हो। यदि संयोग हो भी जाए तो भी अंत में वियोग ही नित्य रहेगा। अनित्य संयोग की लालसा ही बाधक है। इच्छा न करने पर भी होने वाला होगा, न होने वाला नहीं होगा। संयोग ही अध्यस्त है, नित्य योग अधिष्ठान है। आप अपने को कभी पापी न माने, सबके सब निर्दोष हैं। निर्दोषता आपका स्वरूप है। आप परमात्मा के अंश हैं। इस सच्ची बात को स्वीकार कर लें। दुख के सभी ऋणी हैं। दुख आकर सुख की इच्छा छुड़ा देता है। सुख की लालसा छूटते ही दुख चला जाता है। अब उसका ऋण कैसे चुकाएं? अनित्य वस्तु का संबंध कभी नित्य हो सकता ही नहीं। यदि वासुदेव सर्वम का अनुभव हो जाए तो सभी जड़ वस्तुएं चिन्मय हो जाएंगी। वस्तुओं का दुरुपयोग न करें, संग्रह न करें, उनमें ममता न करें, तो वस्तुएं आने को लालायित रहती हैं। ममता करने से वस्तुएं भयभीत होती हैं। मनुष्य जन्म की सफलता है दुनिया के लिए, अपने लिए और भगवान के लिए उपयोगी होना। कुछ मिल जाए यह निर्बलता है। मनुष्य चाह के कारण ही निर्बल हो रहा है। केवल इतनी लालसा लग जाए कि कब संपूर्ण जगत ईश्वर रूप दिखाई देगा, ऐसा दिन कब आएगा, तो काम हो जाएगा। विवेक जागृत होने का तात्पर्य है मैं शरीर नहीं हूं, इसका अनुभव हो जाना। शरीर मैं हूं, शरीर मेरा है और शरीर मेरे लिए है, इसका खाता ही उठ जाना चाहिए। निष्काम भाव से सामर्थ्य आती है, कामना से पराधीनता आती है। योग में सामर्थ्य, समाधि और नित्य संबंध तीनों आ जाते हैं। गीता और रामायण प्रासादिक ग्रंथ हैं। जैसे संत किसी पर कृपा करते हैं, ऐसे ही ये ग्रंथ भी कृपा करते हैं। इनका आश्रय लेने से नए नए अर्थ प्रकट होते हैं। गीता का अर्थ अब मुझे कुछ कुछ समझ में आने लगा है। गीता से अपनी प्यास बुझा सकते हैं, पर उसको पूरा ग्रहण नहीं कर सकते, क्योंकि गीता अनंत है। गीता अर्जुन को भी दोबारा सुनने को नहीं मिली, पर हमें प्रतिदिन सुनने पढ़ने को मिल रही है। यह भगवान की ही हम पर कितनी कृपा है। इस प्रकार सत्संग का यह भाग संपूर्णता को प्राप्त होता है। शेष अगले अंक में।